तो hello guys, welcome back to another video, जहां पर को मैं बात करने वाला हूं इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बारे में। आपको पता है bazball ने हमारे घर में आके हमें धो दिया है। मतलब यार सबके सब bazball को क्रिटिसाइज करने में रह गए, लेकिन bazball ने वो चीज करके भी दिखा दी जो वो लोग मतलब यार रेगुलर इंटरवल में करते हुए आ रहे हैं। हमारी टीम हार गई है, लेकिन इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा भाई? क्या हमारे बैटर्स लेंगे या फिर हमारे फील्डर्स लेंगे या हमारे बॉलर्स लेंगे या फिर खुद कैप्टन rohit sharma लेंगे? अब मेरे ख्याल से rohit sharma तो आगे खुद बोलने नहीं वाले हैं कि यार मेरी कैप्टनसी बहुत बेकार रही थी, लेकिन मेरा फर्ज बनता है आपको बताना कि भाई यस, कैप्टनसी आज one of the biggest factor था कि हम bazball से हारे हैं भाई। ये जो मेंटेलिटी है ना भाई हमारी चेंज नहीं हो रही है। वर्ल्ड कप में भी यही सेम सीन था, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में यही सीन था, वर्ल्ड कप में जो 2022 का वर्ल्ड कप था वहां पर को भी सेम सीन था। ये हमारी जो टीम है ये हमेशा मतलब यार मिरेकल होने का इंतजार करती रहती है, अपने से कुछ भी नहीं करते हैं भाई ये लोग। ये लोग वेट करते हैं कुछ मिरेकल होगा, हमें विकेट मिल जाएंगे या फिर कोई बंदा आके एक बहुत कमाल की इनिंग्स खेल के चल जाएगा, लेकिन वो मिरेकल्स क्रिकेट में देखने को नहीं मिलते हैं भाई। एक बार ben stokes की कैप्टनसी देखो, के एस भरत और रवि ashwin, उन दोनों की बैटिंग आप लोगों ने एंजॉय की होगी। वो लोग बहुत कमाल के चौके भी मार रहे थे, सब खुश हो रहे थे, लोगों को लगने लग गया था कि यार क्या पता हम लोग जीत जाए करके। लेकिन वहां पर को ben stokes ने कितनी एग्रेसिव कैप्टनसी की थी, उसने क्या किया, फील्डर्स को आमने सामने लगा दिया। उस बंदे को फर्क नहीं पड़ता है कि भैया तुम चौके मार रहे हो या क्या कर रहे हो, उस बंदे को चाहिए थी अपॉर्चुनिटी। उसको पता था उसके पास बहुत ज्यादा रन है तो इतने रन तो बनने नहीं है, इक्का दुक्का बाउंड्रीज मार देंगे, उसे भी पता था। तो उसने कहा मार लो। के एस भरत बढ़िया मार रहा था, रविचंद्रन ashwin भी बढ़िया मार रहा था, लेकिन यही तो चाल थी भाई, उसने वहां पर को लुभाया और हमारे बल्लेबाज फंस भी गए। अपॉर्चुनिटी मिली, के एस भरत गया, रविचंद्रन ashwin गया, तो ben stokes की कैप्टनसी वहां पर को काम कर गई। अब आते हैं अपनी rohit sharma की कैप्टनसी वाले में। देखो ऑली पोप ने बनाए 196 रन, बहुत ही ज्यादा कमाल की पारी खेली उस बंदे ने, लेकिन उसने इतने ज्यादा रन क्यों बनाए बताए? हमने उस बंदे को फ्रीबीज दी, हमने कहा ले जा भाई जितने रन बनाने हैं तुझे बना, हम देंगे तुझे अपॉर्चुनिटीज। मुझे ऐसा लगा rohit sharma को थोड़ा सा मतलब यार अंदर से डर लग रहा था कि जो ऑली पोप है वो बाउंड्रीज में डील कर रहा है, तो उसकी बाउंड्रीज को रोकने के लिए rohit sharma ने क्या किया, जो फील्ड है वो पूरी मतलब यार बाउंड्री में लगाई हुई थी, सजाई हुई थी। इसका फायदा ऑली पोप को कैसे मिला बताए? ऑली पोप ने कहा लगाते रहे भाई तू वहां पर को, मैं तो लूंगा सिंगल। भाई तुम एक बार इंग्लैंड की इनिंग्स के मतलब यार ओवर्स देखो, वहां पर को तुम्हें इतने ज्यादा सिंगल दुग्गी सिंगल दुग्गी देखने को मिलेंगे ना, मतलब ठीक है उन लोगों ने बाउंड्रीज तो वहां पर को मारी है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चौके चौके मतलब वो मार रहे थे, हर एक दूसरे ओवर में वो मतलब यार चौकों में डील कर रहे थे, लेकिन सिंगल्स की इंपॉर्टेंस देखो भाई, वो जो 260 रन की लीड दी थी ना वो सिर्फ बाउंड्रीज से नहीं आ रही है, वहां पर को उन लोगों ने बहुत ज्यादा सिंगल भी ले रखे हैं। दैट वॉज, हमें उसे रोकना चाहिए था, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। rohit sharma वहां पर को पूरे डिफेंसिव माइंडसेट में चले गए। ये जो माइंडसेट है ना भैया, ये सब इसी का खेल है, पता है हम लोग वो जो वर्ल्ड कप से वो क्यों नहीं जीत रहे हैं, इस माइंडसेट की वजह से। अभी भी हम लोग मतलब यार डिफेंसिव कैप्टनसी की तरफ गए। ऑली पोप कितने रन बना लेता अगर तुम आगे फील्ड रख लेते, कितने रन बना लेता भाई, 2-3 बाउंड्री मार देता, 4-5 बाउंड्री मार देता, उससे ज्यादा मारता क्या? चलो 6-7 मार देता यार, उससे ज्यादा मारता नहीं। अपॉर्चुनिटी तो बनती भाई, उन 8 बाउंड्रीज के बीच में एक अपॉर्चुनिटी बनती, उस अपॉर्चुनिटी में हम लोग एक विकेट प्रोड्यूस कर सकते थे। कैप्टनसी से वो जो विकेट है ना जो हमें चाहिए था वो मिल सकता था, इंस्टेड Rohit Sharma ने क्या किया, पूरा शेल में चले गए, जैसे बैटर शेल में जाते हैं ना वैसे ही Rohit Sharma भी सेल में चले गए, बाहर लगा दी पूरी फील्डिंग बाहर। मैंने पहली इनिंग्स में भी ये चीज देखी थी, पता है, ben stokes जब खेल रहा था आखिरी बॉल में यार उस बंदे को सिंगल नहीं देना, लेकिन भाई वो बाउंड्री बचा रहे थे, उन्होंने उस टाइम भी कुछ ऐसा ही वाला सिनारियो बनाया था। तो captaincy is one of the biggest factor कि हम bazball को पहले टेस्ट मैच में नहीं हरा पाए हैं। मुझे फर्क नहीं पड़ता पहला टेस्ट मैच हम हार रहे हैं जीत रहे हैं, because मुझे पता है भाई पांच मैच की टेस्ट सीरीज है, चार मैच और बचे हुए हैं, उनमें से तीन मैच हम जीत के मतलब यार ये जो सीरीज है उसे जीत सकते हैं, ऐसा कोई सीन नहीं है भाई, हम लोग मैच जीत सकते हैं। हार से उतना ज्यादा दुख नहीं हो रहा है मुझे, मुझे मतलब वो जो प्रोसेस है ना उससे दुख हो रहा है कि हम लोगों ने वहां पर को कुछ किया ही नहीं भाई, हम लोगों ने अपने से विकेट प्रोड्यूस करने की कोशिश की ही नहीं। बॉलिंग देख लो भाई, जडेजा की बॉलिंग देखो, बहुत ज्यादा रन पिटा के गया, ashwin भैया इतने ज्यादा रन पिटा के जा रहे हैं, एकमात्र बॉलर जो मतलब यार थोड़ी ढंग की बॉलिंग करा पाया उसका नाम था जसप्रीत बुमराह, जिसने मतलब यार ऑलवेज हमेशा की तरह वही बंदा हमारा सेवियर बना रहता है। सिराज भैया को तो खैर बॉलिंग दी नहीं, पता नहीं क्यों खिलाया था उस बंदे को, बैटिंग के भरोसे थे पता नहीं उसके यार कि वो बैटिंग में आके जिताएगा करके, वो भी सिराज भैया कर नहीं पाया, अब उससे तो क्या शिकायत भाई। लेकिन सिराज भैया ने बॉलिंग नहीं कराई, जडेजा ने रन पिटाए, ashwin भैया ने रन पिटाए। अच्छा हाँ, बॉलिंग में भी मुझे एक चीज दिखाई दी, जब जडेजा और रविचंद्रन ashwin जम के रन पिटाते, हर दूसरे ओवर में ये लोग मतलब यार चौके चौके पिटाने में लगे हुए थे। मैं सोच रहा था यहां पर को चेंज करेंगे, अक्षर पटेल को फॉर अ चेंज लेके आएंगे, नहीं भाई, भाई वो लास्ट तक अक्षर पटेल को लेके ही नहीं आए भाई, वो भी लास्ट में मतलब यार पता नहीं कैसे मतलब यार अक्षर पटेल को लेके आए। ठीक है वो बंदा विकेट नहीं देता, लेकिन यार चेंज करने में क्या जा रहा है, थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर लो। वो एक्सपेरिमेंट मैं चाहता था उनसे, वो एक्सपेरिमेंट इतना लेट किया ना उन्होंने भाई, वो लास्ट में लेके आए, लास्ट में लेके आए, थोड़ा सा पिटा, लेकिन अगले ओवर में विकेट मिल गया था। क्या पता वो एक्सपेरिमेंट पहले कर देते, उनका जो कंसंट्रेशन है वो बैट्समैन का वो भंग हो जाता और मतलब यार कोई दूसरा बॉलर मतलब यार वहां पर को आके विकेट ले लेता, हो सकता था ना। तो आपको तो कर्म करने ही है भाई, रिजल्ट तो बात की बात है, कर्म करो रिजल्ट आपको मिल जाएगा, कर्म ही नहीं कर रहे हो तो रिजल्ट कैसे मिलेगा भाई। तो Rohit Sharma भाई मैं यही कहूंगा, सही टाइम पे सही चेंजेस नहीं किए बॉलिंग में, फील्डिंग तो मतलब यार बहुत ही गंदी फील्ड प्लेसमेंट लगाई हुई थी, ऑली पोप को फ्रीबीज दी भाई, वो 196 रन भाई जो उसने बना रखे ना, उसका जो कल्प्रिट है वो हमारा कैप्टन है भाई, उसने कैप्टन से कुछ खास की नहीं है। I know आप लोग Rohit Sharma के फैन हो, बट आप लोग भी डिनाई नहीं कर सकते हो, हम लोगों ने बहुत ज्यादा फ्रीबीज दिए हैं। वो जो 260 की मतलब यार लीड गई है ना, वो लीड नहीं होनी चाहिए थी भाई, इतनी बड़ी लीड तो नहीं होनी चाहिए थी। 200 तक तो चलो मैं मान सकता हूं, लेकिन भाई पुछल्ले बल्लेबाज मिलकर इतना बना जा रहे हैं। वो रेहान अहमद अच्छा खेल जा रहा है, वो जो लेफ्ट हैंडर था हार्टली वो रन बना जा रहा है भाई, उनसे रन खा रहे हो तो फिर मतलब यार दिक्कत है। अगर उनसे तुम मतलब यार रन प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे हो तो भाई कहीं ना कहीं तो दिक्कत है। तो इंग्लैंड की जो बल्लेबाजी है बहुत ही ज्यादा कमाल की रही। मैं तो मतलब यार ऑली पोप को 200 मारते हुए नहीं देखना चाह रहा था और मुझे वो देखने को भी मिला। जसप्रीत बुमराह ने बढ़िया मारा, खेला होगा उस बंदे ने बहुत कमाल का, लेकिन मुझे मतलब यार फर्क नहीं पड़ता, मुझे उसका विकेट चाहिए था जो मिल गया था। तो ठीक है, इन लोगों ने मतलब यार लीड थोड़ी भारी भरकम दे दी थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि यार हम लोग नहीं बना सकते थे। फर्स्ट इनिंग्स उठा के देख लो, हम लोगों ने क्या कमाल की बैटिंग की थी। तो ये जो टारगेट है इजीली मतलब यार हो जाना चाहिए था। अब थोड़ा सा यहाँ पर को मतलब यार पिच भी बिहेव करने लगी थी, जो बॉल थी वो मतलब यार थोड़ी नीचे रहने लगी थी, बॉल मतलब यार थोड़ी ज्यादा टर्न करने लगी थी। अब ये टर्न सिर्फ हमारे लिए नहीं थी, हाँ हमारे जब बॉलर्स बॉलिंग करा रहे थे टर्न तब भी थी भाई, तो ऐसा कुछ नहीं है। पिच का एक्सक्यूज देना तो मतलब यार खाली एक्सक्यूज देना हो तो मैं पिच का एक्सक्यूज नहीं दूंगा। अब बैटर्स की बात करते हैं, Rohit Sharma एंड यशस्वी jaiswal. सबसे पहले Rohit Sharma की बैटिंग की बात करते हैं, क्यों ना करें भाई। देखो स्टार्ट एक बार फिर अच्छा मिला Rohit Sharma को, पहले इनिंग्स में भी स्टार्ट मिला था, दूसरी इनिंग्स में भी स्टार्ट मिला था, लेकिन कन्वर्ट क्यों नहीं कर पा रहे हो रोहित भाई?
This has become a pattern of Rohit Sharma. Rohit Sharma world cup के बाद से मतलब यार स्टार्ट कर रहे हैं, उस स्टार्ट को कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। जो वो थर्टी से मतलब यार फोर्टी एट के बीच का स्कोर है ना, अगर Rohit Sharma इसके बीच में फंस जा रहे हैं ना भाई, निकल ही नहीं पा रहे हैं। अगर निकल गए तो वो बड़ा ही मतलब यार फिर हंड्रेड मार रहे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में थर्टी से फोर्टी एट के बीच में वो अटक जा रहे हैं। आज भी सेम केस देखने को मिला, थर्टी नाइन रन पे यार आपको Rohit Sharma आउट होते हुए दिख गए फिफ्टी एट बॉल्स में। इनका चलना बहुत ज्यादा जरूरी था बिकॉज इतने जो बड़े स्कोर्स होते हैं ना वो भी चौथी इनिंग्स में तभी मतलब यार अचीव किए जा सकते हैं जब आपको ओपनिंग मतलब यार बहुत शानदार मिले। आप लोगों ने देखा होगा पहली इनिंग्स में कितना कमाल का खेला था। साउथ अफ्रीका वाली सीरीज एक बार उठा के देखो भाई, साउथ अफ्रीका सीरीज का जो दूसरा मैच था वहां पर को हमने इतने रन क्यों बनाए थे, वहां पर को हमने इतना अच्छा परफॉर्मेंस क्यों दिया था, बिकॉज ऑफ our batters. उन लोगों ने वहां पर को रेकलेसली नहीं खेला, मतलब यार उन लोगों ने दबाव अपने ऊपर नहीं आने दिया, वो लोग वहां पर को यार एक माइंडसेट से आए थे, उन्होंने इंप्लीमेंट भी किया। लेकिन हमारे प्लेयर्स जैसे यशस्वी jaiswal पहले इनिंग्स में क्या कमाल की मतलब यार खेल के गया था, इनिंग्स बहुत तेज खेल के गया। लोग मतलब यार उस टाइम पे को bazball को क्रिटिसाइज करने लगे थे, लोग कहने लग गए थे अरे bazball तो bazball है, जैस बॉल खिलाएंगे हम करके। ये था भाई जैस बॉल। सेकंड इनिंग्स में कहां गई जैस बॉल, सेकंड इनिंग्स में कहां गई भाई जैस बॉल? bazball कंसिस्टेंटली खेलता है, जैस बॉल सिर्फ एक मैच का था भाई। अभी देखो 35 बॉल्स में 15 रन बनाना है, अभी आपकी मतलब यार तेज इनिंग्स की हमें जरूरत थी। बताए जो ये ओपनिंग पार्टनरशिप थी, this was very very important. ये जितने ज्यादा रन बटोरते ना भाई हमें उतना ज्यादा फायदा मिलता, यही चाबी थी हमारी जीत की। लेकिन इन दोनों ने यार मतलब कुछ खास किया नहीं। तो jaiswal है वो तो मतलब यार टेस्ट पारी खेल के चले गया पूरी तरह से, Rohit Sharma भी मतलब यार ज्यादा बना नहीं पाए, 58 बॉल्स में 39 रन में वो भी आउट हो गए। तो एक बार हमारे ओपनर्स आउट हो गए तो मेरी जो उम्मीदें थी ना वो सही बताऊं 50% पे आ गई थी, बिकॉज सही बता रहा हूं मुझे अपने मिडिल ऑर्डर पे ज्यादा भरोसा नहीं था, स्पेशली जिसमें मतलब यार आपको shubman gill जैसा देखने को मिलेगा जो रिपीटेडली रिपीटेडली हर मैच में मतलब यार गंदा परफॉर्मेंस करने में, लेकिन टीम मैनेजमेंट उसे बाहर करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। अब क्या एक्सक्यूज हो गए shubman gill को प्लेइंग इलेवन में आने का कि यार वो बंदा बहुत कमाल का प्लेयर है, उस पर पोटेंशियल है, नया नया है, क्या ये वाला एक्सक्यूज दोगे? भाई मैं फॉर्मेट मिक्स नहीं करता हूं, मुझे लगता है गिल अभी भी ओडीआई का बहुत कमाल का प्लेयर है, लेकिन टेस्ट में आपको उसको बदलने की जरूरत है, वो बंदा आपको रिजल्ट नहीं दे रहा है, कब तक कितनी बैकिंग दोगे भाई? दूसरे प्लेयर्स नहीं बैठे हैं क्या, उनके साथ नाइंसाफी नहीं हो रही है? ऋतुराज गायकवाड़ है, चलो खैर वो बंदा तो मतलब यार इस टाइम पे कोई इंजर्ड है, रजत पाटीदार, सरफराज खान कब आएंगे भाई ये लोग, इन यंगस्टरों को मौका कब मिलेगा मुझे एक बात बताओ ना भाई, लेके आओ अब, अब तो कोई वो नहीं चलता भाई, अब इंडिया हार भी चुकी है, सेकंड जो टेस्ट मैच होने वाला है वहां पर को आपको चेंज करना पड़ेगा। shubman gill की जगह अब इस टीम में नहीं बन रही है, टेस्ट टीम में तो नहीं बन रही है भाई, मेरे हिसाब से तो नहीं बन रही है, आप लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताओ बन रही है नहीं बन रही है। अब राहुल भैया की भी बात कर ही लेते हैं। देखो के राहुल ने अच्छा खेला था फर्स्ट इनिंग्स में, I know भाई एटी रन बनाए थे, वहां पर को रेगुलर बाउंड्रीज भी मार रहा था, प्रेशर अपने ऊपर नहीं लेने दिया। लेकिन जब पहले खेल रहे होते हैं ना उस टाइम पे को ज्यादा प्रेशर नहीं होता है। मुझे देखना था ये बंदा अंडर प्रेशर कैसा खेलता है, क्योंकि ओडीआई वर्ल्ड कप में जब प्रेशर था ये बंदा मतलब यार कुछ खास खेल नहीं पाया था, आप लोगों को पता है बाउंड्री वहां पर कोई इस बंदे ने मारी नहीं होगी, और एक बार फिर से अंडर प्रेशर इस बंदे ने रन नहीं बनाया यार। ऑल्दो लग रहा था ये बंदा मतलब यार थोड़ा पॉजिटिव खेल रहा है, थोड़े मतलब यार चौके मारे, तीन चौके भी मारे थे, लेकिन अड़तालीस बॉल्स में बाईस रन बना के ये बंदा एक पार्ट टाइमर रूट का शिकार बन गया, एलबीडब्ल्यू आउट हो गया उसमें। अक्षर पटेल भाई इस बंदे को नॉर्मल कंडीशन में क्या आप मतलब यार इतने ऊपर खिलाओगे? अपने आप से पूछो क्या टीम मैनेजमेंट नॉर्मल कंडीशंस में अक्षर पटेल को इतना ऊपर भेजती? नहीं। लेकिन सिंस पैनिक बटन दब गया था, पैनिक मतलब यार हमारे विकेट्स गिर गए थे, तो टीम मैनेजमेंट आपको पता ही है पैनिक वाली सिचुएशन में कुछ नहीं पता इनको क्या करना है करके।
अंट शंट मतलब यार डिसीजंस लेते हैं। अक्षर पटेल ऊपर आ गया। अब कुछ लोग बोलोगे कि यार लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन बनाना था, लेकिन भाई लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन इनको नॉर्मल सिचुएशन में याद नहीं आता है। रविंद्र जडेजा को भेज देते जिसने रन बनाए थे, अक्षर पटेल को ऊपर भेजा, उसका काम था आके वहां पर को शॉट्स मारना, because bazball dominate कर रही थी। हमें बैटिंग में ऐसी अप्रोच चाहिए थी कि हम लोगों को bazball को मतलब यार थोड़ा ओवरटेक करना था। अगर आप bazball के पीछे रहोगे वो आपको दबाते जाएंगे, आपको bazball के ऊपर आना था। एक ही तरीका था आप bazball को ओवरटेक कर सकते थे, वो थी आपकी एग्रेसिव बैटिंग। अक्षर पटेल को अगर ऊपर भेजा था तो उसको मतलब यार साफ साफ बोलना चाहिए था कि भैया आके तुम वहां पर को शॉट्स मारो करके। उस बंदे ने शॉट्स तो नहीं मारे भाई, 42 बॉल्स में 17 रन बना के गया है। तो मेरे हिसाब से Axar Patel was a big flop today, ठीक है। shreyas iyer जिससे मुझे उम्मीदें थी, अगर ये बंदा मतलब यार केएल राहुल के साथ खेलता तो क्या पता मतलब यार थिंग्स अलग हो सकती थी, because ये बंदा जाना जाता है अपने मतलब यार शॉट्स के लिए। आपने वर्ल्ड कप में भी देखा होगा shreyas iyer ने एक मैच में मतलब यार स्पिनर्स को बहुत गंदा वाला पेला था, तो ये बंदा शायद आज आके दोबारा से ये चीज कर सकता था, लेकिन फिर यार ये थोड़ा नीचे खेलने आया, वहां पर को आके 31 बॉल्स में ये बंदा सिर्फ 13 रन बना के चले गया। इस बंदे की भी फॉर्म पता नहीं यार कैसी है, ये भी मतलब यार गिना चुना ऐसा ही बताऊं जैसे shubman gill के दिन गिन रहे थे ना, अब shreyas iyer के भी जो दिन है ना टेस्ट टीम में वो भी गिने चुने ही रह गए भाई, कोई ना कोई आके इस बंदे को रिप्लेस कर जाएगा। श्रेयस भाई रन बना ले यार, स्पिन का बहुत कमाल का प्लेयर है, कहते कहते मैं थक गया हूं, लेकिन तुम्हारे तो रन ही नहीं निकल रहे हैं। एक बार फिर जैक लीच से ही बंदा आउट हो रखा है। रविंद्र जडेजा तो थोड़े से अनफॉर्चुनेट थे, उनको मतलब यार क्रैम्प्स आ गए थे तो वो रन आउट हो गए थे, तो ज्यादा इसके बारे में बात करूंगा नहीं। लेकिन श्रीकर भरत और ashwin ने मतलब यार बढ़िया यहां पर को बल्लेबाजी की थी, थोड़ी सी मतलब यार होप देनी स्टार्ट कर दी थी कि क्या पता हम लोग जीत सकते हैं करके, क्योंकि यार जो फासला था वो बहुत ज्यादा कम का हो गया था। मेरे ख्याल से जिस टाइम पे को श्रीकर भरत आउट हुआ था सिर्फ इंडिया को 50 रन चाहिए थे जीतने के लिए, तो यार इन दोनों ने पॉजिटिव खेला, बाउंड्रीज मतलब यार रेगुलर इंटरवल में मारते आ रहे थे। अब मे बी वो इस वजह से हो सकता है because ben stokes ने अलाउ किया था, उसने फील्ड आगे रख दी थी तो कट कुट में यार लग रहे थे और थोड़ा तो मतलब यार श्रीकर भरत बच रहा था, तो उस चक्कर में लेग बाई में रन मिल जा रहे थे, ये मैं कहना चाहूंगा। बट जैसे भी वो रन आ रहे थे, लेकिन वही यार ben stokes ने कैप्टनसी बहुत कमाल की की ना यार, एक अपॉर्चुनिटी चाहिए थी उस बंदे को, उस बंदे को अपॉर्चुनिटी मिली, उसने श्रीकर भरत को मतलब यार आउट कर दिया, बोल्ड मार दिया टॉम हार्टली ने। उसके बाद यार ashwin भैया को पता नहीं क्या आगे बढ़ बढ़ के मारने की हो रही थी, ashwin भैया भी उसके बाद आउट हो गए। फिर लास्ट में बचे थे बुमराह और सिराज। अब इनसे क्या उम्मीदें रखोगे यार, अब वो दोनों बॉलर हैं, बॉलिंग भी मतलब यार अच्छी करा दे, बैटिंग भी अच्छी करा दे, इतनी होप्स रखना सही नहीं है। बुमराह और सिराज ने फिर भी यार थोड़ी फाइटिंग स्पिरिट दिखाई। सिराज का जो टेस्ट मैच का एवरेज है वो 4 का था, वो बंदा फिर भी 12 रन बना जा रहा है, तो वो तो अपनी प्रतिभा से ज्यादा ही रन बना के गया है। बुमराह ने भी ट्राई किया, लेकिन यार इनके जो बॉलर्स थे वो बहुत कमाल की फॉर्म में थे। मुझे पता था भाई ये लोग पास लेके आएंगे और लास्ट में मतलब यार ये लोग हरा देंगे करके, और वही देखने को मिला। भाई मुझे इतना ज्यादा बुरा लग रहा है ना भाई, हमारी टीम ने मतलब यार कुछ ज्यादा किया नहीं, पता है विकेट्स प्रोड्यूस करने चाहिए थे, विकेट्स प्रोड्यूस किए नहीं। इंग्लैंड की यार वो सेकंड स्ट्रिंग टीम थी, पता है सेकंड स्ट्रिंग बॉलिंग अटैक था। अब वो मैं खाली एक काइंड ऑफ एक्सक्यूज दे रहा हूं because England के पास ऑप्शंस थे भाई, एंडरसन को वो लोग भी खिला सकते थे, अब उन, उनकी चॉइस थी कि वो मतलब यार इन बॉलर्स के साथ गए, लेकिन स्टिल जैक लीच मतलब यार इंजर्ड था, वो बंदा उनका मेन स्पिनर था, मेन स्पिनर इंजर्ड था, ठीक है। अब जो हार्टली है पहले इनिंग्स में इतना गंदा वाला पीटा था, सेकंड इनिंग्स में आके सात विकेट लेके जा रहा है। तीसरा कौन, रेहान अहमद, जो मतलब यार अपनी लाइन लेंथ के साथ बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रहा था। मार्क वुड को तो खैर मैं गिन नहीं रहा हूं, लेकिन जो रूट एक पार्ट टाइमर क्या कमाल की बॉलिंग करा के गया। तो इंग्लैंड के पर्सपेक्टिव से सब चीज अच्छी गई। और ये चीज अच्छी क्यों हुई पता है? बिकॉज उनका कैप्टन बहुत ज्यादा कमाल का है भाई, उसने यूज अच्छे से किया पता है। आपके पास स्किल है, मुझे पता है, हमारे बॉलर्स के पास भी स्किल है, ऐसा कुछ नहीं है। सिराज अपने दिन में भाई वो श्रीलंका को कैसे पेलता है, तो हमारे बॉलर्स के पास भी स्किल है, लेकिन उनको नचाने वाला जो होता है ना भाई वो ज्यादा अच्छा होना चाहिए पता है। आप किस तरह से यूज कर रहे हो वो भी मैटर करता है। खैर हमारी बॉलिंग तो मतलब यार खराब हुई है, यहां पर को मैं बोलना नहीं चाहूंगा, बॉलिंग खराब हुई है, बैटिंग खराब हुई है, कैप्टनसी भी मतलब यार कुछ खास रही नहीं है, तो सारी चीजें ऐसी ही रही थी। लेकिन मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा इस मैच से हमें क्या सीख लेके आगे जानी चाहिए भाई। सबसे बड़ी सीख क्या है पता है, अपनी जो ये अप्रोच है ना भाई उससे मतलब यार चेंज करो। बिना अप्रोच के आप लोग कुछ नहीं जीतोगे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में देख लिया, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में देख लिया, वर्ल्ड कप में देख लिया और ये वाले मैच में देख लिया, भाई चारों में सेम पैटर्न है। हमारी टीम मतलब यार जब भी प्रेशर में आती है क्रम्बल कर जाती है। प्रेशर में हमारे पास कोई हथियार ही नहीं होते हैं। कैप्टनसी उस टाइम पे को नील बटे सन्नाटा हो जाती है, वो कुछ करने की कोशिश ही नहीं करते हैं, वो मिरेकल मतलब यार हो जाए ऐसा होप करते हैं। इससे काम नहीं बनेगा भाई, आपको एग्रेसिव कैप्टनसी करनी पड़ेगी, आपको चांसेस लेने पड़ेंगे। रिस्क है तो इश्क है, रिस्क लोगे तभी आपको मतलब यार रिस्क मिलेगा। तो ये वाला जो फंडा है ये आप लोगों को करना पड़ेगा। दूसरा जो बैटिंग है भाई, बैटिंग में ना ये जो शेल में चले जाते हो ना, पूरी तरह से टुक टुक करने लग जाते हो, काम नहीं आता है भाई। bazball के सामने आपको उनसे आगे रहना पड़ेगा। आगे कैसे आओगे? जब आप उनको डोमिनेट करोगे, उनके बॉलर्स को डोमिनेट करो, मतलब यार एग्रेसिव खेलो। एग्रेसिव खेलने का मतलब ये नहीं है कि इंटेंट के नाम पे कुछ भी आगे बढ़ के शॉट्स मारे जा रहे हो और विकेट थ्रो कर दे रहे हो। एग्रेसिव खेलने का मतलब ये है कि गंदी बॉल्स को पनिश करो, उनमें मतलब यार रन बटोरो। तो ये जो दो चीजें हैं मैं इंडियन टीम से मतलब यार चाहता हूं अगले मैच में। लेट्स होप यार टीम इंडिया वाले ये चीज करें, बिकॉज इसकी बहुत ज्यादा जरूरी है भाई। टीम हमारी बहुत ज्यादा कमाल की है, उसमें कोई दो राय नहीं है। प्लेयर्स हमारे बहुत ज्यादा कमाल के हैं, एक ही चेंज करने की जरूरत है, shubman gill को बाहर करके किसी दूसरे प्लेयर के लेके आओ, या तो रजत पाटीदार को या फिर सरफराज खान को लेके आओ, जिसको लेके आते हो तुम्हारी मर्जी है। एक ही वाला करो। दूसरा यार वो जो अप्रोच है भाई, अप्रोच में चेंज करो, बाकी सब हमारा सॉर्टेड है। तो यही मैं टीम इंडिया से मतलब यार होप करता हूं। तो यार आज का रिव्यू बस इतना ही है, लेकिन जाने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन करो यार, कमेंट सेक्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर को जाके ज्वाइन कर सकते हो। मीम्स देता हूं, अपडेट देता हूं, वहां पर को हम लोग डिस्कशन भी करते हैं, तो जाओ यार ज्वाइन कर लो मेरे भाई। तो आज का रिव्यू बस इतना ही है, होप आपको पसंद आया होगा।